इंडियन यूटूब इस्ट्री में दुरूराटी और अभी एंड नियू काफी ज़्यादा पॉपुलर चैनल है और दोनों ही चैनल पर बहतरीन इंफोर्मेशन कंटेंट आता रहता है लेकिन दुरूराटी ने हाल ही में एक वीडियो अपलोड किया है जिसमें उन्होंने ब दुरूराटी को टार्गेट किया जा रहा है हालां कि दुरूराटी ने पहले भी इस तरह के वीडियो बनाए हैं और सरकार से सवाल भी पूछे हैं लेकिन इस बार जो हमले उन पर हो रहे हैं शायद उन्होंने इसके बारे में कभी सोचा भी नहीं होगा दूरूराटी के अपोजिशन में अभी एंड नियू ने एक ट्वीट में लिखा है कि दुरूराटी विदेश में रहते हैं वहीं ट्रेवल करते हैं तो उन्हें इसका कोई हक नहीं है कि भारत के बारे में वीडियो बनाए कि किसे वोट देना चाहिए और किसे नहीं अब यहां इनकी दोग में रहकर भारत के डेमोग्रेसी पर वीडियो बनाए तो वह देश द्रोई हो जाता है बलकि दुरूराटी के माता पिता रिष्सेदार आज भी भारत में हर्याना में ही रहते हैं वहीं दूसरी और रिष्सी सुनक पुस्तों से ब्रीटेन में रह रहे हैं वहां के प्रदा सनातन विरोधी एजेंडा चलाने वाले दुरूराटी का असली नाम बदुरूराशिद पूरा नाम बदुरूदिन राशिद लाहोरी है और ये पाकिस्तान के लाहोर में पैदा हुआ है और इसकी पतनी जूली भी पाकिस्तानी है जिसका असली नाम जूले का है बदुरू एजनसी मोसाद ने अपनी खूफिया रिपोर्ट में यह कुलासा किया है लेकिन मोधी सरकार अब कुछ ऐसा करने जा रही है जिससे कोई भी पत्रकार, यूटूबर या कोई भी सोसल मीडिया इंफ्लेंसर सरकार से सवाल नहीं पूछ पाएगा यह सरकार के खिलाफ खड़ा नहीं हो सकेगा यह है ब्रोडकास्टिंग सर्विसेज बिल 2023 यह है ब्रोडकास्टिंग सरकार यह है झाल से ब्रोडकास्टिंग सरकार यूछम C झाल झाल